क्या आप कंप्यूटर के क्षेत्र में अच्छा Career बनाना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आप कंफ्यूज्ड हैं कि किस एरिया में आपको Career बनाना चाहिए? ऊपर से आपको मार्केट में कई सारे नाम सुनाई देते हैं। आप कभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नाम सुनते हैं, Machine LEarning का नाम सुनते हैं, Data Science का नाम सुनते हैं या Blockchain का नाम सुनते हैं। कई बार आप IOT का नाम सुनते हैं या आप सोचते हैं क्वांटम कंप्यूटिंग में जाया जाए, इंटरनेट सिक्योरिटी का नाम सुनते हैं या ऐसे बहुत सारे नाम आप सुनते रहते हैं और फिर आपको समझ में नहीं आता है कि Career एक्चुअल में किस फील्ड में बनाना चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका MySirg.com के इस चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त Saurabh Shukla और आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा Career option आपके लिए बेस्ट है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि जितने भी नाम हमने लिए सभी में मार्केट में कुछ ना कुछ लेवल पर काम है और इन सभी में Jobs है। अब कौन सा बेस्ट है, तो बेस्ट जैसा कुछ भी नहीं होता। ये काम में सब में कुछ ना कुछ अंतर है, अपने अपने कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, खूबियां हैं और अब आपका इंटरेस्ट किस में ज़्यादा होता है, आप किस में ज़्यादा बेस्ट अपना इनपुट दे सकते हैं, ये तब साबित होगा कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है। तो हम यहाँ पर इस तरह की तुलना ना करें कि ये ज़्यादा अच्छा है या ये ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हो सकता है किसी व्यक्ति के लिए एक पर्टिकुलर फील्ड ज़्यादा अच्छी हो, किसी दूसरे के लिए कोई दूसरी फील्ड ज़्यादा अच्छी हो। तो यहाँ पर यह सोचना कि कौन सा बेस्ट है, मेरे ख्याल से ये एक बेकार का सवाल है, इसको हमें साइड में रख देना चाहिए और ये मान लेना चाहिए कि सारे के सारे Career Options बेस्ट हैं। अब इतने सारे Career Options के नाम आपके दिमाग में आए कैसे, और कई सारे और भी इन्हीं जैसे Career Options हैं जिनके नाम आपको पता ही नहीं है। ऐसा कैसे होता है? क्या कभी आपने इसके बारे में सोचने की कोशिश करी है? मैं आपको बताता हूं। एक्चुअल में आज के डेट में ये जो एजुकेशन इंडस्ट्री है ये इतनी ज़्यादा इवॉल्व हो चुकी है कि कई सारी एजुकेशन कंपनीज मार्केट में आ चुकी हैं, बहुत बड़े बजट के साथ वो मार्केट में उतरी और उनका टारगेट है स्टूडेंट्स, लर्नर्स, चाहे वो प्रोफेशनल्स हों, चाहे कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हों या स्कूल गोइंग स्टूडेंट हों। और आप ये देख रहे होंगे कि इस तरह के कई सारे प्लेटफॉर्म्स के एडवर्टीजमेंट्स बहुत ज़्यादा मात्रा में आजकल सोशल मीडिया पे आपको देखने को मिलते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इतना ज़्यादा पैसा इन लोगों ने अपनी कंपनी में एडवर्टीजमेंट के रूप में इन्वेस्ट करते हैं, एडवर्टीजमेंट पे खर्चा करते हैं और किसी पर्टिकुलर कोर्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट करते हैं, तो इसके पीछे रीज़न क्या है? क्या अगर वो Data Science को काफ़ी प्रमोट करते हैं या Machine LEarning को बहुत प्रमोट करते हैं या IOT को बहुत प्रमोट करते हैं, तो क्या वाकई में मार्केट में इसकी डिमांड इतनी ज़्यादा हो चुकी है कि इन्होंने इतना ज़्यादा प्रमोट करना चालू कर दिया कि इसमें आप बहुत अच्छा Career बहुत आसानी से बना लेंगे? देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। ये मार्केट में कुछ अलग और नया हमेशा लाने की कोशिश करते हैं। हर कोई यही कोशिश करता है कि हम मार्केट में कुछ नया ले आएं, सबसे पहले ले आएं, ताकि सब लोग सारे हमारे पास ही आने लगे। और फिर मार्केट में उस पर्टिकुलर कोर्स की हाइप बनाने का सिलसिला चालू होता है जो कि एडवर्टीजमेंट से होता है।
आपने देखा होगा कि कई सारे मार्केट में ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो एक्चुअल में किसी काम के नहीं होते, लेकिन उनका एडवर्टीजमेंट इस तरीके से किया जाता है जैसे कि वो बहुत असरकारक है। हर फील्ड में ऐसा होता है। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए किसी के बाल बहुत झड़ रहे हैं, ठीक है। अब जिसके बाल बहुत झड़ रहे हैं वो परेशान है, वो परेशान है, उसे लग रहा है कि मैं कहीं गंजा ना हो जाऊं। तो अगर वो ऐड देखता है कि एक तेल है, इसको लगा लेने से आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे, एक शैम्पू है जिसको आप लगा लेंगे तो आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। आप देख रहे हैं कि हर कंपनी इसी तरह का ऐड कर रहे हैं और इस तरह के एडवर्टीजमेंट के जो लुभावना तरीका होता है उसके झांसे में आकर जो विक्टिम है बेचारा, जिसके वाकई में बाल झड़ रहे हैं, वो सोचता है कि यार ये वाला प्रोडक्ट ले लेता हूँ, शायद इससे मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वो लेकर आता है मार्केट से, उसे कोई फायदा नहीं होता। फिर वो इसी तरीके से दूसरे प्रोडक्ट के झांसे में आता है, उसे कोई फायदा नहीं होता। इस तरीके से आप सोच के देखिए, किसी की मुसीबत, किसी की परेशानी किसी के लिए मौका है और वो इमोशंस को बिल्कुल साइड में रख के बिल्कुल सेंसिटिव नहीं है, और वो लोग सिर्फ पैसा कमाने के लिए इस परेशान व्यक्ति को एक ऐसा गलत वादा करते हैं जिससे कि वो व्यक्ति पैसे खर्च करके उनका प्रोडक्ट ले लेता है, और ये सब एडवर्टीजमेंट के कारण होता है। ऐसा ही एजुकेशन सेक्टर में भी होने लगा है, जिसके प्रति मैं आपको वार्न कर रहा हूं। मैं किसी पर्टिकुलर की ना बुराई कर रहा हूं, मैं ना किसी पर्टिकुलर को गलत साबित कर रहा हूं। बहुत सारे एजुकेशन प्लेटफॉर्म है, अपने अपने लेवल पर मेहनत कर रहे होंगे, लेकिन ये कॉर्पोरेट वर्ल्ड और ये बाजारवाद है ही कुछ ऐसा कि एडवर्टीजमेंट से गलत को भी सही साबित करने पे तुल जाते हैं। अब होना तो ये चाहिए कि इनके ऊपर कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी होनी चाहिए, जो कि गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होनी चाहिए, जो कि इन पर लगाम लगाए और देखे कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई फेक कमिटमेंट स्टूडेंट्स के साथ कर रहे हैं या अपने कस्टमर के साथ कर रहे हैं। तो ऐसा कुछ होता है एक्चुअल में नहीं है, होना चाहिए पर होता नहीं है, उस स्तर से नहीं होता। और इस तरह के कई एग्जाम्पल आप सुनते भी रहते होंगे, मुझे उनके नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। अब सोच के देखिए कि इस हाइप से होता क्या है। वो स्टूडेंट जो अपना Career बनाने के लिए परेशान है, वो चाहता है कि वो उसका Career बहुत अच्छा बन जाए, उसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, उसको डाउट है कि वो बहुत अच्छी जॉब शायद नहीं कर पाएगा। तो ऐसे जो कोर्सेज के बारे में हाइप आती है उससे उन्हें एक उम्मीद हो जाती है कि शायद ये कोर्स मैं कर लूँगा तो मेरा भविष्य सही हो जाएगा। फिर थोड़ी गलती स्टूडेंट्स की भी है, वो शॉर्टकट की तलाश में रहते हैं। वो हमेशा जो ज़्यादा मेहनत करने वाला रास्ता है उस तरफ नहीं जाकर वो सोचते हैं कि कम मेहनत में मुझे ज़्यादा बड़ी सफलता मिल जाए। ये एक ह्यूमन टेंडेंसी है और इस कारण वो स्टूडेंट इस तरह के झांसे में आ भी जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा पैसा भी खर्चा करने के बाद उन्हें आउटकम उतना अच्छा नहीं मिलता, जबकि शुरुआत में वादे बहुत करे गए होते हैं। देखो, सीधी सी बात, बिना मेहनत के आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। जॉब गारंटी जैसी कोई चीज़ होती नहीं है।
और इसीलिए मैं आपको जो सजेशंस दे रहा हूं अच्छे Career के लिए, उसको आप ज़रा ध्यान से सुनिए और समझिए। मेरी आपको ये अल्टीमेट टिप है, fundamentals are the most important thing. कोई शॉर्टकट के फेर में ना पड़े। अगर आप सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में स्पेसिफिकली, जिसके बारे में मैं आपको कुछ गाइड कर सकता हूं, सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में अगर आप Career बनाना चाहते हैं तो मोस्ट ऑफ द फील्ड्स ऐसी हैं सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जिसमें प्रोग्रामिंग का नॉलेज आपको होना चाहिए। और अगर आप सॉफ्टवेयर डेवलपर ही बनना चाह रहे हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही बनना चाह रहे हैं, तो आपको प्रोग्रामिंग का बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए। इसके लिए आपके फंडामेंटल स्ट्रांग होने चाहिए। अब फंडामेंटल से क्या मतलब है? सबसे पहले तो आपको C-Language बहुत अच्छे से आनी चाहिए, जिससे कि आप प्रोग्रामिंग स्किल भी सीख सकें और C-Language के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में भी जान सकें। ऐसा इसलिए क्योंकि मॉडर्न एरा की बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं जो कहीं ना कहीं C-Language से इन्फ्लुएंस्ड है, और इसीलिए मॉडर्न एरा की किसी भी लैंग्वेज में अगर कोई कैरेक्टरिस्टिक है तो वो आपको इसलिए समझ में आएगा क्योंकि आपने C-Language पढ़ रखी होगी, और C-Language में अगर वो कैरेक्टरिस्टिक नहीं था तो उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए यहाँ पर इन्होंने ये कैरेक्टरिस्टिक दिए, तो आप वो कंपैरिजन करके चीज़ों को समझ सकते हैं कि कोई कॉन्सेप्ट अगर किसी लैंग्वेज में है तो वो क्यों है। बहुत सारी फैसिलिटीज़ मॉडर्न एरा की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में नहीं है जो सी, C++ जैसी लैंग्वेज में। तो ये सी, C++ बहुत ही फंडामेंटल चीज़ है, आपको आनी ही चाहिए। यहाँ प्रोग्रामिंग स्किल भी डेवलप होती है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट्स भी आप सीख पाते हैं C++ अगर आप पढ़ते हैं तो। इसके अलावा data structure most important subject है कंप्यूटर साइंस में, इसको आप जरूर पढ़ें। इतना पोर्शन ये मिनिमम है, एलिमेंट्री है, जो हर सॉफ्टवेयर फील्ड में अपना Career बनाने वाले स्टूडेंट को कर ही लेना चाहिए। यहाँ पर स्कूल कॉलेज में जिस तरीके से खाना पूर्ति स्टाइल में पढ़ाया जाता है, मैं उस तरीके की पढ़ाई की बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूँ। आपको बहुत शिद्दत से, बहुत समय देकर, बहुत मेहनत करके इन सब्जेक्ट्स को तैयार करना है। यहाँ से आपकी स्किल डेवलप होगी, उसके बाद फिर आप बहुत कुछ ऑप्शन है आप कर सकते हैं, लेकिन कम से कम web development, mobile application development ज़रूर आपको आना चाहिए। प्रोजेक्ट्स आपको बना बनाते बनना चाहिए। Competitive Coding आपने प्रैक्टिस करी हो ताकि आपने प्रोग्रामिंग स्किल अपनी निखार ली हो, ये स्टूडेंट लाइफ में आपको कर लेना चाहिए। ये मिनिमम मैं रिकमेंड करता हूं अपने स्टूडेंट्स को। MySirg भी एजुकेशन बिजनेस में है और मैं एजुकेशन बिजनेस करने वाले लोगों के बारे में ही बात कर रहा हूं, तो कहीं लोगों को ये गलतफहमी ना हो जाए कि मैं खुद एजुकेशन वाले मोड में हूं और फिर मैं किसी की बुराई कैसे कर सकता हूं। पहली बात तो मैं किसी की बुराई कर नहीं रहा हूं, लेकिन मार्केट में जो गलत हाइप एडवर्टीजमेंट के जरिए बनाई जाती है, मैं उसके ज़रूर खिलाफ हूं। MySirg पे एक बात की आपको गारंटी दे सकता हूं मैं कि कभी भी आपको मिसगाइड नहीं किया जाएगा। अक्सर स्टूडेंट्स का मेरे पास फ़ोन आता है कि Sir हम बीसीए कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, हम कंप्यूटर का कौन सा कोर्स आपके पास कर लें। मेरे पास पेड कोर्सेज हैं, मैं अगर उनको मिसगाइड करना चाहूँ तो मैं अपने फ़ायदे के लिए उन्हें मिसगाइड कर सकता हूँ कि आप मेरा ये वाला कोर्स कर लीजिए, आपका जो सपना है वो पूरा हो जाएगा। लेकिन मुझे लगता है कि नहीं, इसको अभी पीजी करना चाहिए, इसको अभी एमसीए करना चाहिए, इसको अच्छी डिग्री अच्छे कॉलेज से करनी चाहिए, वहाँ पे उसको ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। मैं इस तरह का उसे सजेस्ट करता हूँ। इसमें मेरा नुकसान हो रहा है क्योंकि वो मेरे पास फीस जमा नहीं करेगा, मैं उस चीज़ के लिए नहीं पढ़ा रहा हूँ, वो मैं उसको जो गाइड कर रहा हूँ वो मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैं उसको फिर भी गाइड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि एज अ टीचर ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं उसको गलत गाइड ना करूँ, क्योंकि वो मुझ पर भरोसा कर रहा है। देखिए, यूट्यूब पे बहुत सारे तरह के जॉनर के वीडियोस बनते हैं, अलग-अलग तरह के यूट्यूबर्स हैं। अब स्पॉन्सरशिप भी होती है, स्पॉन्सरशिप लेकर वो एडवर्टीजमेंट करते हैं अपने वीडियो में, आ, बताते हैं किसी प्रोडक्ट के बारे में, वो अपने वीडियो में किसी प्रोडक्ट को एंडोर्स करते हैं, अपने अपने स्टाइल से एंडोर्स करते हैं। मैं इसे गलत नहीं मानता, लेकिन एजुकेशन वाले जॉनर में अगर मैं इस तरह की चीज़ करूंगा तो गलत हो सकता है। फॉर एग्जांपल, कोई एक पब्लिशर हाउस है, वो मेरे से कहता है कि हमारी बुक की तारीफ़ कर दो, आप तारीफ़ करोगे तो बहुत सारे स्टूडेंट इसको खरीद लेंगे, हम इसके लिए आपको पैसा देंगे और हर सेल पर भी आपको पैसा देंगे। इस तरह के लगभग रोज़ाना मेरे पास एक दो ईमेल आते ही हैं जो इस तरह का कुछ स्पॉन्सरशिप मुझे देना चाहते हैं। अब अगर मैं उनकी बात मान लूँ तो मुझे थोड़ा फ़ायदा तो हो जाएगा पैसे का, लेकिन जो ट्रस्ट हमारा डेवलप हुआ है, MySirg का स्टूडेंट्स के साथ डेवलप हुआ है, उसको बहुत बड़ा झटका लग सकता है। क्योंकि जब मैं स्टूडेंट्स को मिसगाइड कर दूंगा, उनको पता चलेगा कि नहीं नहीं इस बुक में तो दम नहीं है, तो फिर ये गलत हो जाएगा। इसलिए मैं कभी भी गलत गाइडेंस स्टूडेंट को नहीं देता, क्योंकि वो मेरी रोजी रोटी भी है। क्योंकि अगर मैं गलत गाइडेंस दूंगा तो ये मैं अपने प्रोफेशन के साथ ईमानदारी नहीं करूंगा। तो ये मुझे लगता है कि ये मेरी एक नैतिक जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसलिए MySirg पे आप ट्रस्ट कर सकते हो कि हम यहाँ पर गलत गाइडेंस नहीं देंगे, जो बेस्ट ऑफ द नॉलेज है उसके हिसाब से हम आपको सही गाइड करेंगे। आ, मैं एक छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूँ, वैसे हो सकता है आप में से कुछ लोगों को लगे कि मुझे नहीं बोलना चाहिए। जैसे आ, अजय देवगन ऐड करते हैं विमल के, ठीक है, अजय देवगन फाइनेस्ट एक्टर हैं हमारी कंट्री के और बहुत अच्छी मूवीज़ उन्होंने बनाई। वो एक सोशल इन्फ्लुएंसर है और उनके कहने का बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत सारे लोग उनको फॉलो करते हैं। तो अब अगर वो विमल का ऐड कर रहे हैं, गुटखा खाते हैं, खाने का ऐड कर रहे हैं और इसको बड़ा एक स्वैग में वो दिखा रहे हैं कि यार इसको खाना एक स्वैग है, एक एक स्टाइल है, तो ये चीज़ से हमारे यूथ पे भी गलत असर पड़ता है। जो उनको मानते हैं वो लोग भी अगर ऐसा करने लग जाए तो इससे हम ह्यूमैनिटी के लिए तो गलत कर रहे हैं, ठीक है। उनको इस बात का अगर पैसा मिल रहा है तो उन्होंने अपनी मोरालिटी को साइड में रखा, उन्होंने अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को साइड में रखा और ये ऐड किया। मुझे ये चीज़ गलत लगती है। एमपीएल के ऐड आते हैं, मैं सीधे सीधे नाम ले रहा हूँ, मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ। विराट कोहली जैसा सुपर हीरो, मतलब he is the finest player in the country, मतलब इन द वर्ल्ड एक्चुअली। और मैं उनके, मैं क्रिकेट बहुत ज़्यादा देखता नहीं हूँ, लेकिन मैं उनके परफॉर्मेंस का फ़ैन हूँ। लेकिन जब वो एमपीएल का ऐड करते हैं और लोगों को गेम्स खेलने के वाले ऐप के प्रति आ, उनको उस गेम को प्रमोट कर रहे हैं, लोगों को बोल रहे हैं कि इसको खेलो। उसके बाद भी एक डिक्ले डिक्लेरेशन आता है, डिस्क्लेमर आता है कि इसकी आदत लग सकती है, कृपया सावधानी से खेले, इस तरह का कुछ है। इसका मतलब ये चीज़ है तो गलत ना, तभी तो ये डिस्क्लेमर लगाया गया। तो क्या उनको ऐसा करना चाहिए? मेरे हिसाब से नहीं करना चाहिए, ये उनकी नैतिक जिम्मेदारी, क्योंकि लोग उनको फॉलो करते हैं। इसी तरीके से अगर मेरी भी एक कम्युनिटी है, आ, मेरे को भी कुछ लोग फॉलो कर रहे हैं, तो ये मेरी नैतिक जिम्मेदारी है कि मैं गलत चीज़ों को कभी प्रमोट ना करूं। अगर मैंने किया तो फिर ये मतलब मैं सिर्फ पैसा कमाने में लग जाऊंगा, वो दिन होगा कि मैं सिर्फ पैसा कमाने में लग जाऊंगा, इसलिए मैं वो चीज़ कभी नहीं करना चाहता। आज तक मैंने एक या दो स्पॉन्सरशिप केवल ली है, इसके अलावा मैंने कभी स्पॉन्सरशिप नहीं ली। वो भी तब ली है जब मैं उनके आइडिया से कन्विंस हुआ कि इससे स्टूडेंट्स को फ़ायदा है, तभी मैंने उनकी स्पॉन्सरशिप ले पाया। लेकिन फिर भी मैं बहुत अवॉइड करता हूँ स्पॉन्सरशिप लेना, मैं किसी भी तरह का डोनेशन भी नहीं लेता हूँ। तो जो मैं पैसा कमा रहा हूँ, ठीक है, ये मेरा बिजनेस मॉडल है तो मैं पैसा भी कमा रहा हूँ, लेकिन मैंने फ्री वीडियोस भी बहुत बनाए। मैं सिर्फ परोपकार तो नहीं कर सकता, मुझे अपना घर भी चलाना है और जो सिस्टम मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ उसको भी चलाना है, तो इसके लिए पेड कोर्सेज भी हैं। तो मेरी कुल मिलाकर चार वेबसाइट्स हैं, अगर आप में से कुछ लोगों को नहीं पता तो मैं बता दूँ, मेरी चार वेबसाइट्स हैं। एक वेबसाइट है MySirg.com जो सबसे पुरानी है, उसमें आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे वीडियोस के जो कि यूट्यूब पे रखे हुए हैं। इसके अलावा एक है premium dot MySirg dot com, ये वेबसाइट है जिसपे कि कुछ पेड कोर्सेज रखे हुए हैं और इस पर आप लॉगिन हो सकते हैं, अपना अकाउंट बना सकते हैं, वो फ्री है, पर उसके बाद जो कोर्सेज वहाँ रखे हैं वो सब्सक्रिप्शन बेस्ड हैं, कुछ थोड़ा सा अमाउंट देकर आप वहाँ पे वो कोर्स परचेज कर सकते हैं और वो कोर्स के सारे वीडियोस, असाइनमेंट्स वगैरह एक्सेस कर सकते हैं, सर्टिफिकेट भी वहाँ पर आपको मिल जाता है। इसके अलावा एक और वेबसाइट है Saurabh Shukla classes dot com, जहाँ पर आपको ऑनलाइन LIVE classes से रिलेटेड बैचेस मिलते हैं और उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं, ऑनलाइन लाइव आप मेरे से पढ़ सकते हैं और मैं आपको ये सारी फंडामेंटल चीज़ें पढ़ाता हूँ। मेरी यूएसपी पढ़ाना है, प्योर टीचिंग, कि मैं किस तरीके से चीज़ों को समझा रहा हूँ, बस ये मेरी यूएसपी है। बाकी तो वही चीज़ें मैं भी पढ़ा रहा हूँ जो दुनिया पढ़ा रही है या वो फ्री में भी अवेलेबल है, लेकिन मेरा मोटिव ये रहता है कि जो मेरे से पढ़ रहा है उसको बना कि नहीं बना, उसको सीखते बना कि नहीं बना, वो कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, this is more important to me. और इसीलिए स्टूडेंट्स पे करके भी मेरे कोर्सेज लेते हैं और ज्वाइन करते हैं और उन्हें फ़ायदा होता है तो वो दस लोगों को बताते हैं, इसलिए और लोग आते हैं। अभी पिछले एक साल में मैंने कुछ हज़ार लोगों को पढ़ाया होगा। आ, इन हज़ारों स्टूडेंट्स को जब मैंने पढ़ाया और उनके जो फीडबैक्स आए तो मुझे बहुत अंदर से सुकून मिलता है कि ये मैं एक अच्छा काम कर रहा हूँ, एक अच्छा प्रोफेशन में मैं हूँ, तो मैं हमेशा इस प्रोफेशन में ईमानदारी बरतूंगा। तो अगर आपको मेरी बात सही लगती हो तो आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं वो जो गलत हाइप मार्केट में बनती है उनसे भी बचें, अपने करियर के प्रति सही डिसीजन ले सकें, शॉर्टकट के फेर में ना पड़ें और अपने जो फंडामेंटल्स हैं, एलिमेंट्री एजुकेशन है, उसको पूरा करें।
तब जाके उनका एक लॉन्ग टर्म अच्छा Career बन सकता है। और फिर वो अगर किसी फील्ड के प्रति पैशनेट हैं तो उस पर प्रोजेक्ट्स बनाएं, काम करें, तब जाके साबित होगा कि वो उस फील्ड में जाना चाहते हैं। सिर्फ इसलिए नहीं कि उन्होंने उसका नाम सुन रखा है और नाम से इतने ज़्यादा फैसिनेटेड हैं कि वो उस फील्ड में जाना चाहते हैं, काम उन्होंने अभी उसमें कुछ भी नहीं करा है, तो वो तो मेरे ख्याल से कोई मतलब की बात होती नहीं। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इसको लाइक भी करिए। अगर आपको लगता है कि बहुत लोगों के काम का है तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी करिए। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you, good bye.